तो यह देखो प्यारे बच्चों इस वाले अगर इस वाले सवाल को तुम देखोगे तो इसमें एक अच्छा सा सवाल है एक बॉल इस प्रजेक्टेट फ्रामे साटेन पॉइंड प्लेनेट चलो हम लोग किसी एक इमेजनरी प्लेनेट पे चले जाते हैं और वहां जाके हम ल आप ञाएं तो कहते हैं मैक्सिमम ह parallel को सकता अब देखों मैक्सिमम हैट कितना हो सकताथ देखो में थमैक्स का कंडीशन क्या होता है जब भी आच्माइक्स होगा विल्जीटी यह जीरो खुआ होगा अगर में अगर एप्रॉटिकल विल्जीटी निकाल लेता हूं यही condition देगा maximum height का तो जो vertical velocity है वो vertical displacement dy over dt इसका derivative ले लेता हूं तो d over dt यहां से 10t minus t का square मल यहां 10 यहां से minus 2t आ जाएगा that is vertical velocity varies function of time तो जब condition of maximum height condition जो है इस condition को यहाद रखना condition of maximum height जो है वो वो कभ एचीव होगी तो maximum height जो हो जाएगा तो अगर पांच सेकेंड बाद मैक्सिमुम height अटेंड हो जाएगा तो उस 5 की तो वाई की वेलू की maximum height देख लेते हैं वाई उस वक्त वाई कोडिनेट कितना होगा तो यहां पे यहां पे वाई तो यह जनरल है लेकिन वाई maximum हो जाएगा कब जब यहां 10-5 और माईनस 5 का स्क्राइड टाइम 5 सेकेंड तो 50-25 मलब 25 मीटर maximum y कोडिनेट यहां पाक्सिपल है और वही maximum height है ठीक ना आई हो कि आपको मज़ा आ गया होगा समझके तेंक यू वाई टेक केर मतलब अपना डी आप्शन सही है प्रूब अपना टेप। झाल हमेंगा झाल झाल